ये बहुत महत्वपूर्ण इवेंट आप सभी के लिए थी। क्या है कि आप सभी जानते हैं कि अपने Exampur परिवार में पहले से पाँच से छह बहुत ही अच्छे गणित के अध्यापक हैं, मैथ्स के टीचर्स हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों को विविध प्रकार से समझाने के लिए, जैसे मान लेता हूँ किसी का आपको समझ में आता है, किसी का किसी को तरीका समझ में आता है, तो आपको डिफरेंट टाइप के एक ही जगह टीचर्स देने की मेरी कोशिश रहती है। कम से कम सीखो, किसी से तो सीखो। दूसरी बात, क्लासेस बढ़ती जा रही हैं, लोड भी बढ़ता जा रहा है और भी कई सारे कार्य होते हैं, तो इसलिए आपके साथ सामने न्यू टीचर्स आते रहते हैं। तो आज जो है वो भी बहुत खास टीचर हैं, पहले भी वो Exampur परिवार का हिस्सा रहे हैं, किन्हीं कारणों से कुछ दिनों के लिए वो Exampur परिवार का हिस्सा नहीं थे, लेकिन अब वो फिर से Exampur परिवार का हिस्सा बन रहे हैं और बहुत अच्छे से उन्होंने, चाहे वो रेलवे हो, चाहे एसएससी हो, चाहे अन्य कोई एग्जाम हो, उसमें उन्होंने बहुत अच्छी तैयारी कराई है, काफी बच्चों को पढ़ाया है और लगभग लगभग कई साल का अनुभव आज उनके पास है। बिल्कुल वो जो एक बेसिक बच्चा होता है, कई तरह के बच्चे होते हैं, आप में कुछ मैथ में बहुत जल्दी पहली बार में सीख जाते हैं। जैसे पहली बार में कोई थ्योरी को कॉन्सेप्ट कराया, उसे सीख जाते हैं, उसमें और उंगली करने लगते हैं, मतलब और उसको क्रोधने लगते हैं। जैसे हम लोग जमीन में बैठकर जमीन को, गीली जमीन को ऐसे खोदते रहते हैं, मतलब वो लोग मैथ में अच्छे होते हैं। एक मेरे जैसे होते हैं एवरेज, जिसको दो से तीन बार चार बार में समझ में आता है, फिर वो उसको तीन चार बार अपने हाथ से समझने की कोशिश करता है। एक होते हैं बिलो एवरेज, कि जिनको आपको पाँच से छह बार सात बार समझाना पड़ता है। तो इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है, कम से कम उससे तो अच्छा है कि जो समझता ही नहीं है। अगर मान लो कोई चीज हम लोग दस बार में भी समझें तो उस ना समझ से तो अच्छी है कि जो समझता नहीं है। तो इसलिए मेरी आप लोगों से ये रहती है कि ऐसे टीचर आपके साथ जुड़ें कि जो अच्छों को भी समझा पाए, मेरे जैसों के भी समझा पाए और औसत से जो नीचे विद्यार्थी होते हैं उनको भी समझा पाए, मैथ का डर दूर कर पाए। तो चलिए मैं स्वागत करना चाहूँगा अमित वर्मा सर का कि सर आए, और आप सभी लोगों से भी उम्मीद करूँगा कि आप लोग पूरे मन से सर का स्वागत करेंगे। जी अमित वर्मा सर। जी सर।
सबसे पहले तो विवेक सर का बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने ये मौका दिया Exampur फैमिली से जुड़ने का, और आप सभी लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद इतना ढेर सारा प्यार देने के लिए। और जैसा कि सर ने आपको पहले ही बता दिया कि Exampur पे मैथ की क्लासेस पहले ही धुआंधार तरीके से चल रही हैं और हम भी साथ में जो है धुआँ धुआँ करेंगे। और सभी लोग कमेंट करके अपना बता दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, और जो भी जैसी आप क्लासेस चाहते हैं, कुछ लोगों का ये होगा कि सर प्रैक्टिस सेट, कुछ लोगों का होगा चैप्टर वाइज, और कुछ लोग अपना जो भी अर्थमेटिक है, एडवांस है, वो सब आप कमेंट करके बता दीजिएगा। क्लासेस भी आपकी जल्द से जल्द स्टार्ट हो जाएँगी, ठीक है। और कुछ आपका होगा तो आप वो कमेंट करके बता दीजिएगा। और फिर जैसे भी सर क्लासेस होंगी वो आगे मतलब आपको अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक।
तो एक इसमें मैं एक आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग कमेंट्स करके बताएँ कि मैं एक थोड़ा सा मैथ्स के ऊपर एक मास्टर क्लास टाइप सोच रहा था उन बच्चों के लिए जो मैथ्स से बिल्कुल डरते हैं। जैसे अगर हम बात करें एनटीपीसी सीबीटी टू, तो उसमें वो बच्चे नहीं बैठ पाएँगे कि जो मैथ्स से बिल्कुल डरते हैं, क्योंकि मैथ उनका सीबीटी वन कमजोर गया होगा, मतलब वो आगे के लिए नहीं है, वो है बेस मजबूत करने के लिए। एक से दो महीने का एक अभ्यास कोर्स, एक से दो महीने का एक यूट्यूब पर आपके लिए एक मास्टर क्लास, उसमें क्या होगा कि जो बिल्कुल बिलो एवरेज है, चाहे जिसको गुणा भाग भी नहीं आते, उसको गुणा कैसे होती है, भाग कैसे होता है, स्क्वायर कैसे निकालते हैं, वर्ग मूल कैसे निकालते हैं, स्क्वायर रूट, क्यूब रूट, ये सब आपको एक एक चीज बाय पेन दो दो तीन तीन बार स्टेप वाइज समझाने के लिए मैं शुरू करना चाहता हूं।